नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Gopal और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel go with Gopal. इस वीडियो में मैं भारतीय संविधान से संबंधित कुछ प्रश्न लेकर आया हूं जो कि ctet और शिक्षक भर्ती परीक्षा में बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो आप इन्हें देखिए और इन्हें याद कीजिए। और चलते हैं इस नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो हमारा पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान निर्माण हेतु संविधान सभा का गठन कब हुआ? तो इसका आंसर है जुलाई उन्नीस सौ छियालीस। हमें दिख रहा है भारतीय संविधान निर्माण हेतु संविधान सभा का, ये जो संविधान सभा का गठन हुआ वो कब हुआ? कि संविधान सभा का गठन जाहिर सी बात है कि संविधान बनाने के लिए किया गया था। तो संविधान उन्नीस सौ सैंतालीस यानी देश आजाद होने से पहले ही, एक साल पहले ही उसके लिए प्रक्रिया शुरू कर दी गई थी और जुलाई उन्नीस सौ छियालीस में इसकी पहली सभा की गई ताकि जब देश आज़ाद हो तो हमारे पास अपना एक संविधान मौजूद हो। तो विश्व का सबसे विशाल संविधान किस देश का है? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा। तो हम सभी जानते ही हैं कि हमारे भारत का जो संविधान है वो विश्व का सबसे बड़ा संविधान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के निर्माण में कितना समय लगा? दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन यानी लगभग लगभग तीन साल होने में केवल हमारे यहाँ पर बारह दिन और बचे थे। बारह दिन और हो जाते तो पूरे तीन वर्ष हो जाते, तो बारह दिन पहले ही ये काम खत्म कर दिया गया। हम डेट को इसी तरह से याद रख सकते हैं, आगे पीछे घुमा के हम कैसे भी डेट को याद करना है तो मैं रहेंगे तीन साल में बारह दिन कम, तीन साल में बारह दिन कम। संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कब हुआ? तो संविधान सभा भी गठित हो गई और उसका प्रथम अधिवेशन कब हुआ हमारा? जुलाई और ये दिसंबर, लगभग लगभग छठे महीने में हमारा जो है नाइनटीन फोर्टी सिक्स ही है, आज़ादी से पहले ही संविधान सभा का बैठक हो चुकी थी। तो वो हमारा nine nine December nineteen forty six. Next question, संविधान सभा के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? ये संविधान सभा बनाई गई, इसकी अध्यक्षता अस्थायी रूप से डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी को दी गई। डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ये अस्थायी रूप से इसकी इन्होंने अध्यक्षता की, पहली बैठक जो हुई थी। लेकिन इसके जो स्थायी अध्यक्ष थे वो बाद में बनाए गए। कितने बाद में बनाए गए कि जो बैठक हुई है वो नाइन दिसंबर को हुई है, नाइन दिसंबर को पहली बैठक हुई है। तो अध्यक्ष जो बनाए गए वो ग्यारह दिसंबर को बनाए गए।
ग्यारह दिसंबर को। देखिए, संविधान सभा का स्थायी सदस्य किसे और कब नियुक्त किया गया? तो नौ दिसंबर के बाद ग्यारह दिसंबर को जो है अध्यक्ष चुने गए, वो भी स्थायी अध्यक्ष, वो थे हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद स्थायी अध्यक्ष चुने गए नाइनटीन फोर्टी सिक्स ग्यारह दिसंबर को। तो ये डेट कैसे भी ना हमें याद रहेंगी, यही कि वो दो दिन आगे है। इस तरीके से एक दूसरे से डेट को रिलेट करके हम डेट्स को आसानी से याद कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान निर्माण में सहायक प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान निर्माण यानी संविधान सभा ने कई समितियां बनाई थी, उसमें से सहायक प्रारूप समिति सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट थी। इसी सहायक प्रारूप समिति ने ही संविधान का निर्माण किया और इसके जो अध्यक्ष थे वो थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो सही ध्यान रखेंगे हम, संविधान सभा के अध्यक्ष तो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, लेकिन जो संविधान बनाने के लिए प्रारूप प्रारूप समिति थी उसके अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। इसमें कई सदस्य मौजूद थे जिन्होंने सबने मिलकर संविधान का निर्माण किया, जिनकी अध्यक्षता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर कर रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान को सर्वप्रथम अंगीकृत कब किया गया? यानी जब संविधान पूरी तरह से बन गया, सर्वप्रथम उसको सभा में कब पेश किया गया? तो संविधान में सर्वप्रथम जो अंगीकृत किया गया वो किया गया छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से ठीक दो महीने पहले। हम बता रहे हैं डेट को रिलेट करेंगे क्योंकि हमें छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से याद रहेगी, तो उसी हिसाब से हमने ये मान लिया कि उससे दो महीने पहले संविधान पूरी तरह से तैयार हो चुका था। संविधान दो महीने पहले पूरी तरह बनकर तैयार हो चुका था, ये बात हमें याद रखनी है, तभी हमें डेट याद आएगी। और दो महीने बाद यानी संविधान को भारत में कब लागू किया गया? दो महीने बाद छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को वो लागू कर दिया गया, जिसे हम गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। तो हम ये डेट तो कभी नहीं भूल सकते हम, क्योंकि गणतंत्र दिवस तो हम हर वर्ष मनाते हैं। तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से ठीक दो महीने पहले संविधान को सर्वप्रथम सभा में अंगीकृत कर लिया गया था। तो संविधान सभा की अंत, अंतिम बैठक कब की गई? अंतिम बैठक जो आहूत की गई वो थी छब्बीस जनवरी से ठीक दो दिन पहले। यानी कहते हैं कि कोई भी प्रोग्राम होता है तो उससे पहले हम एक कार्य योजना बनाते हैं, तो वो कार्य योजना जो बनाई गई वो छब्बीस जनवरी से दो दिन पहले बनाई गई और उस समय यानी चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को संविधान सभा की अंतिम बैठक आहूत कर ली गई कि अब हमारा ये काम खत्म हो गया है, अब हमारे इस, इस संविधान सभा की कोई आवश्यकता नहीं है क्योंकि हमारा काम लगभग कंप्लीट हो चुका है और दो दिन बाद हम इसे पूरे देश में लागू कर देंगे। तो वो डेट थी हमारी चौबीस जनवरी, छब्बीस जनवरी से दो दिन पहले संविधान सभा खत्म कर दी गई। चलिए, I hope ये सभी डेट्स याद हो गई होंगे आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का जनक किसे माना जाता है? ये तो सभी बहुत जानते ही हैं अच्छी तरह से कि भारतीय संविधान का जनक हम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को मानते हैं। तो भारतीय संविधान का जनक डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। भारतीय संविधान की प्रस्तावना को क्या कहा जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत के संविधान में जो प्रस्तावना शुरू में लिखी गई है प्रथम पेज पर ही, उसको पूरे संविधान की कुंजी कहा जाता है। संविधान की कुंजी, संविधान की कुंजी भारतीय संविधान की प्रस्तावना को कहा जाता है। हमें याद रहेगा ये जो पहले पेज पे है तो हमारे लिए एक तरह से वो चाबी है और पूरे संविधान का सार उसमें लिखा हुआ है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, संसदीय शासन प्रणाली। अब हम लेंगे लक्षण वाली संविधान कि हमारे भारतीय संविधान को बनाने में किस किस देश से कौन कौन से गुण या लक्षण लिए गए हैं। तो ये संसदीय शासन प्रणाली जो ली गई है वो किस देश से ली गई है? संसदीय शासन प्रणाली का मतलब जो हमारे संसद हैं, राज्यसभा लोकसभा होती है और इसके सदस्य होते हैं, ये सब सिस्टम जो लिया गया हमारा ब्रिटेन, किस कंट्री से लिया गया? ब्रिटेन देश से लिया गया है। तो ब्रिटेन हमें याद रखना है इसमें कि संसदीय शासन प्रणाली ब्रिटेन से ली गई है। नेक्स्ट, एकल नागरिकता लक्षण संविधान में किस देश से लिया गया है? एकल नागरिकता का जो लक्षण है वो भी हमारा ब्रिटेन देश से लिया गया है। नेक्स्ट, हमें मौलिक अधिकार लक्षण संविधान में किस देश से लिया गया है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मौलिक अधिकार का मौलिक अधिकार लक्षण संविधान में किस देश से लिया गया है? तो हम सभी जानते हैं कि संयुक्त राज्य अमेरिका आजकल मानवाधिकार पर बड़ा जोर दे रहा है। तो हम ये कह सकते हैं कि इस तरह से याद रखते हैं कि अमेरिका पूरे देश में, पूरे विश्व में मानवता को अधिक बल दे रहा है। तो इसलिए हम उसको ये समझ सकते हैं कि मौलिक अधिकार का गुण भी हमने वहीं से लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शक्तियों का विभाजन यानी विकेंद्रीकरण लक्षण संविधान में किस देश से लिया है? शक्तियों का विभाजन का मतलब यही होता है कि कोई भी एक व्यक्ति सत्ताधारी जो होता है वो महत्वाकांक्षी ना हो जाए तो उसकी शक्तियों को विभाजित किया जाता है। इस तरह से राष्ट्रपति को प्रधानमंत्री से या प्रधानमंत्री को संसद से, संसद को राज्यसभा लोकसभा में विभाजित किया गया है। उसी तरह इसी सिस्टम को हम शक्तियों का विभाजन यानी विकेंद्रीकरण कहते हैं, ताकि वो एक दूसरे से कनेक्ट रहें। सुप्रीम कोर्ट का निर्माण भी इसी के अंतर्गत आता है ताकि वो इन शक्तियों पर अंकुश लगा सके। सुप्रीम कोर्ट का निर्माण इसलिए किया गया है ताकि वो इन शक्तियों पर अंकुश लगा सके। तो ये विकेंद्रीकरण का जो लक्षण है बहुत अच्छा लक्षण है संविधान का, और इसे जो लिया गया है वो लिया गया है कनाडा कंट्री से।
कनाडा कंट्री से ये वाला लक्षण लिया गया है। नेक्स्ट, मौलिक कर्तव्य एवं नियोजन प्रणाली। मौलिक कर्तव्य एवं नियोजन प्रणाली, तो हमें शब्द ध्यान रखना है कि मौलिक अधिकार की बात नहीं हो रही है, यहाँ कर्तव्य की बात हो रही है। अधिकार और कर्तव्य में फर्क है। मौलिक अधिकार में हमारे छह मूल अधिकार हैं, सातवां था वो हटा दिया है, लेकिन यहाँ कर्तव्य में हमारा कि हमारे देश के प्रति क्या क्या ड्यूटी है, इसका पूरा वर्णन इस सेक्शन में किया गया है। तो ये संविधान में किस देश से लिया गया है? ये लिया गया है सोवियत संघ रूस, ये रूस से लिया गया है। शायद ये यूपी टेट में भी पूछा गया था ये प्रश्न, इंपॉर्टेंट प्रश्न है मौलिक कर्तव्यों से। तो मौलिक कर्तव्य जो लिए गए हैं, यानी हमें ड्यूटी कहाँ अपनी किस तरह से निभानी चाहिए देश के प्रति, वो सोवियत संघ रूस बताता है हमें। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान संशोधन प्रणाली। संविधान संशोधन प्रणाली जाहिर सी बात एक बहुत ही इंपॉर्टेंट गुण है, बहुत ही एक अच्छा लक्षण है संविधान का, जिसकी वजह से कोई भी पुरानी कुरीतियों को समाप्त कर नया नया संशोधन कर संविधान को और शुद्ध और सही बनाया जाता है। इस जो इस लक्षण को किस देश से लिया गया? वो लिया गया दक्षिण अफ्रीका से। दक्षिण अफ्रीका से ये लक्षण लिया गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम चलते हैं। राष्ट्रपति की निर्वाचन पद्धति, यानी राष्ट्रपति को किस तरह से चुना जाता है। आपको बता दें कि राष्ट्रपति की निर्वाचन पद्धति सभी पद्धतियों से अलग होती है। ये एकल संक्रमणीय पद्धति अपनाते हैं इसमें, और ये पद्धति जो ली गई है वो आयरलैंड से ली गई है। किस लिए? आयरलैंड से। तो मैंने याद करने की ट्रिक अपने अपने दिमाग से जैसे भी आपको लगता है कि राष्ट्रपति का आयरलैंड से क्या रिलेशन है, तो ऐसे उसको हम याद कर सकते हैं। तो इसमें हमारे लिए इम्पोर्टेंट है कि हम कैसे भी इन कंट्रीज को इन नामों से कनेक्ट कर दें। चलिए नेक्स्ट है हमारा स्वतंत्रता, समता, बंधुता के आदर्श लक्षण संविधान में किस देश से लिया गया है। स्वतंत्रता का जो हमारे देश का एक मूल गुण भी है, स्वतंत्रता, समता और बंधुता के आदर्श, ये जो लिया गया है वो फ्रांस से लिया गया है। फ्रांस हम सभी जानते हैं कि आज़ादी की लड़ाई में ये बहुत ही पहले सक्रिय हो चुका था, तो इस वजह से हम मान सकते हैं कि स्वतंत्रता, समता, बंधुता के आदर्श इसी के संविधान में मिलेंगे। तो इससे हमने जो है इस लक्षण को प्राप्त कर लिया है। तो नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शिक्षा को संविधान की किस अनुसूची में रखा गया है? हम सभी जानते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, पूछा भी गया था एक बार। शिक्षा को सातवीं अनुसूची के समवर्ती सूची में रखा गया है। समवर्ती सूची जिसमें राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों ही शामिल होते हैं, उस सूची में इसको रखा गया है। शिक्षा पर नियम और कानून बनाने का अधिकार राज्य सरकार कानून राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों को मिलकर है।
तो वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां दर्ज हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारा है वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां दर्ज हैं? तो हमारे पास पहले प्रारंभ में आठ अनुसूचियां थीं, फिर संशोधित कर करके हमने जो है बारह बारह अनुसूचियां इसमें कुल दर्ज कर ली हैं, यानी भारतीय संविधान में बारह अनुसूचियां दर्ज कर दी गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आठवीं अनुसूची में भारत की कितनी भाषाओं को मान्यता दी गई है? ये हमारा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि बोलियों से संबंधित अभी यूपी टेट में प्रश्न पूछा गया था। ये हम भाषाओं की बात करें यहाँ, तो आठवीं अनुसूची में भारत की कितनी भाषाओं को मान्यता दी गई है? वो दी गई है बाईस बाईस भाषाओं को मान्यता दी गई है। प्रारंभ में केवल चौदह भाषाओं को मान्यता दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष दो हज़ार में भारत में कौन से नए राज्य बने थे? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमें लग रहा है क्योंकि अभी जो नए राज्य बने हैं संबंध जाहिर सी बात है उनसे रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो वर्ष दो हज़ार में जो तीन नए राज्य बने थे वो था पहला छत्तीसगढ़, यानी मध्य प्रदेश का पार्ट था ये पहले, और से एक नया राज्य छत्तीसगढ़ बनाया गया, और एक उत्तराखंड जो उत्तर प्रदेश का पार्ट था, और एक झारखंड जो बिहार का पार्ट था। इन सभी को तीन जो हमारे स्टेट हैं इनसे बनाए गए थे। तीन स्टेट छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड सन दो हज़ार में नए राज्य के रूप में भारत में दर्ज किए गए और हमारे भारत की कुल राज्यों की संख्या अट्ठाईस हो गई थी। और नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का उनतीसवां राज्य कब और कौन सा अस्तित्व में आया? तो अट्ठाईस के बाद ये उनतीसवां जो राज्य बना वो नया था हमारा जो दो जून दो हज़ार चौदह को तेलंगाना आंध्र प्रदेश। दो जून दो हज़ार चौदह को तेलंगाना यानी आंध्र प्रदेश आंध्र प्रदेश का जो हिस्सा था उसको तोड़कर इसको बांटकर तेलंगाना एक नया स्टेट बनाया गया जो भारत का उनतीसवां राज्य था और लेटेस्ट दो हज़ार चौदह में बना है, यानी लगभग तीन साल पहले ये अभी नया राज्य बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, संविधान में मौलिक अधिकारों का वर्णन किन अनुच्छेद में किया गया है? मौलिक अधिकारों की बात करें तो थोड़ा सा ये इंपॉर्टेंट लगते हैं मौलिक अधिकार, तो इनसे रिलेटेड हम अनुच्छेद भी याद रखेंगे, वो है हमारे अनुच्छेद बारह से पैंतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौलिक अधिकारों की कितनी संख्या संविधान में वर्णित है? तो हमने बताया था कि मौलिक अधिकार छह इस समय वर्णित हैं, सात पहले सात मौजूद थे, सात में से एक को खत्म कर दिया गया है संविधान संशोधन द्वारा, तो अब केवल छह ही मौलिक अधिकार बचे हैं।
नाइन नेक्स्ट क्वेश्चन है चौवालीसवें, ध्यान रखेंगे जो एक संशोधन खत्म किया था वो था हमारा चौवालीसवां संशोधन। तो चौवालीसवें संशोधन के हम बात करें तो यानी कि जो सातवां मूल अधिकार खत्म किया गया संशोधन द्वारा वो चौवालीसवां संशोधन था। और वो कौन सा अधिकार था जिसको इसके द्वारा निरस्त किया गया था? तो वो था हमारा संपत्ति का अधिकार। संपत्ति का अधिकार, समता का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारा है समता का अधिकार किन अनुच्छेद में वर्णित किया गया है? तो समता का अनुच्छेद हमारा ये चौदह से अठारह अनुच्छेद में वर्णित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सरकारी पद पर समान अवसर की प्राप्ति का अधिकार किस अनुच्छेद में लिखित है? ये अनुच्छेद हमारा सोलह, अनुच्छेद सोलह। ये वही है कि किसी भी सरकारी पद पर अवसर प्राप्त करने का अधिकार सभी को मिलना चाहिए। इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए और भी थर्टी क्वेश्चंस भारतीय संविधान से संबंधित और भारतीय शासन व्यवस्था जिसमें राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं मैं लेके आऊँगा जल्द ही। और अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ प्लीज़ इसे शेयर कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं जल्द ही आपके लिए दूसरा वीडियो अपलोड कर सकूं और उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। धन्यवाद, thank you.
और दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पर जाके यहाँ पर क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद इस बेल आइकन पर क्लिक करना भी ना भूलें। इससे हमारे नोटिफिकेशन आपको तुरंत आपके मोबाइल पर मिल जाएंगी।